नविश्कार में वी मान्श मिश्रा और आप देख रहे हैं News 24 तो हाल ही में एक फिल्म आई है जिसका नाम है आदी पुरुष इसको लेकर खूब हंगामा हो रहा है इसके VFX इसके Dialogues को लेकर खूब आलोचनाई की जा रही है इसी मुद्दे पर बात करने के लिए आज हमारे साथ रामनंद सागर साहब के जो रामायड थी उनमें लक्षमन का किरदार निभाने वाले सुनील लहरी साब जुड़े हैं सुनील जी बहुत-बहुत स्वागत नियूश्रोंडिफोर पर आपके जार्म जी की नन्यवाद सुनील जी क्या आपने फिल्म देखी और फिल्म कि रामायड को लेके इस तरह का मजाग बनाना और वह भी उन लोग जिनकी एक बैक्राउंड है जिनका एक स्टेटस है जो एक धार्मिक प्रवती के लोग है अब मुझे बहुत-बड़ा मतलब के उस बात बहुत दुख हुआ कि इस तरह के लोग भी अपनी संस्कृती की इ और एक जो रामायड जो हम सब ने देखी है बहुत अच्छे से उससे परिचित है उससे एक लगाउसा है हम लोगों को उसमें आपने लक्षमन का रोल प्ले किया क्या फर्क नजर आया सबसे आदा आपको सर मैं बताओ उसमें तो एक्स्पोजरी प्रवपर नहीं है ना किसी कारेक्टर काई ना राम का प्लेगी लक्षमन के एक्स्पोजर है तो जो किछ भी थोड़ा बाद दिखा मुझे और comments wise भी तो वो सिर्फ साथ के दिखी सेब साथ ने बहुत अच्छा किया है पस मैं यह कहूंगा बाकी लक्षमन के character में तो मुझे कुछ भी scope भी नजर नहीं आए कि कहीं पर वो कुछ कर सकते फिल्म में एक डायलॉग बोला गया है हनुमान जी की तरफ से कपड़ा तेरे बाप का तेल तेरे बाप का इस टाइप से उस डायलॉग को लेकर क्या कहेंगे मतलब एक आदिपुरुष फिल्म का नाम है और उसमें इस तरहें के डायलॉग यानि कि इस तरहें की भाशा शैली का इस्तमाल बजरंग बली कर रहे हैं क्या कहेंगे बहुत शर्म वाली बात है कि मतलब है कि जिनको हम पूछते हैं जिनके दुनिया भर में मंदिर हैं जिनको हम संकट मोचन कहते हैं उनका उपर पूरा हनुमान चालीसा है और जो राम भक्त हैं और राम भक्त होने के बाद लेकिन फिल्म में क्योंकि उनसे बुलवाया गया है लेकिन अब यह कहा जा रहा है कि उन डायलॉक्स को हटाया जाएगा और जिन डायलॉक्स को लेकर आपतियां हैं लोगों को उनको वहां से कट किया जाएगा क्या सिर्फ डायलॉक्स हटा देना मतर काफी होगा आपको लगता है एक बार आघाद कर दें किसी को अपर उसके बाद में कहा है कि सौरी और मलमपटी कर दें तो वो चीज ठीक तो हो नहीं सकती ना कहीं न कहीं दिल में वह जख्म का उसका वह ऐसास तो रहेगा ना वैसे यह अगर आपने पहले जीज़तों गल्ती नहीं करनी थी तो इसका मतलब कही न कहीं गल्ती किये तो मान रहा है ना अगर गल्ती नहीं किये हों तो मानते हैं इसका इसे शुल्जे हुए लोग नहीं लोग पर इस तरह कि बहुत ब्लेंडर कर लूदे इस बुरुन मतलब भावना है लोगों की वास्था है लोगों की उस आस्था के साथ में इस तरह का खिरवाल कर रहे हैं जब फिल्म आई तो जी लोग जागरुप हुए हैं और उन्होंने अब्जेक्शन उठाया है अब भी सिर्फ पहले तक लोग सिर्फ आपस में बात करके चुप रह ज करना चाहिए और इसी तरह जागरुप रहना चाहिए हमारी संस्कृति हमारे कंचर को अगर कोई ठेस बहुचाने की कोशिश करता है तो जागरुप होके उसका सामना करना चाहिए और उसको रोकना चाहिए कि बस अब अब टाइम शुड़ स्टॉप लिया ना